तो दोस्तों मेरे पास है यहाँ पर poco X4 Pro, और अगर आपके पास poco X4 Pro या फिर Redmi Note 11 Pro Plus है और आपका फ़ोन डेड हो जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो गाइज, मैं यहाँ पर फ़ोन को ऑन करता हूँ तो हमारा फ़ोन जो है ऑटोमेटिक फास्ट बूट मोड में ही आकर चला जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि मेरा फ़ोन जो यहाँ पर सॉफ्ट ब्रिक हो चुका हुआ है, मतलब ओवरऑल देखा जाए तो डेड हो चुका हुआ है, ये कहीं भी ऑन नहीं हो रहा है। एंड रिकवरी में भी जाने के बाद यहाँ पर कोई फॉर्मेट वगैरह कुछ नहीं हो रहा, तो रोम भी हम दूसरा इंस्टॉल करके बूट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो अगर आपको इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आए, जैसे कि फ़ोन बूट वगैरह ना हो सक ना हो रहा हो और आपका फ़ोन यहाँ पर बार बार फास्ट बूट में जा रहा हो या फिर कोई अदर मोड में जा रहा है, ऑन नहीं हो रहा हो, दिक्कत दे रहा है, ठीक है, तो इस कंडीशन में आप कैसे फिक्स कर सकते हो, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। तो गाइज ठीक है, चलिए अब वीडियो को करते हैं शुरू। और गाइज आपको बता दूं कि ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि ये पूरा मैं गाइड मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप करके समझाने वाला हूं। तो गाइज वीडियो को आप पूरा देखिएगा और चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिएगा एंड एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। लाइक कर लेने से आपका प्यार एंड Support पता चलता है गाइज, ठीक है गाइज। चलिए अब कर लेते हैं वीडियो को शुरू। तो दोस्तों ये हमें होता कब है, ये जब हम कोई कस्टम रोम, कस्टम रिकवरी या फिर रूटिंग वगैरह करने के वजह से हमें यहाँ पर इस तरह का प्रॉब्लम होता है, कुछ गलत फाइल इंस्टॉल करने की वजह से। तो मैं कुछ गलत फाइल इंस्टॉल करने की वजह से मेरा भी मेरा भी वही हाल हुआ है, डेड हो चुका हुआ है। लेकिन घबराने का कोई बात नहीं है, Xiaomi का, पोको का, रेडमी का अगर डिवाइस है तो कोई भी फ़ोन डेड नहीं होता है, इसी तरीका से आप इसे फिक्स कर सकते हो, ठीक है। तो गाइज आपको बता दूँ सबसे पहले कि इसका जो Flash file है, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, एंड्रॉयड ट्वेल्व लेटेस्ट का, ठीक है। और उसके बाद से आपको क्या करना है, आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर होना चाहिए, ठीक है। और लैपटॉप या कंप्यूटर में जो है आपका जो है ड्राइवर इंस्टॉल होना चाहिए गाइज, ठीक है। आपका जो ड्राइवर है, सो, आ, मतलब Xiaomi driver है वो इंस्टॉल होना चाहिए, जो कि आपको ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करते हैं उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप जाकर देख लेना, ठीक है। और एक और चीज़ गाइज आपको बता दूं, आपका फ़ोन का बूट लोडर भी अनलॉक होना चाहिए। कॉमन सी बात है, अगर आप रिकवरी वगैरह से मतलब छेड़छाड़ करने की वजह से किए हो तो मतलब ये इसका तो जो बूट लोडर है वो अनलॉक होगा तभी ना ये आप इस प्रकार से काम कर सकते हो। तो बूट लोडर जो है अनलॉक होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आपको ये डाउनलोड फाइल कर लेना है, ठीक है। एंड उसके बाद से आपको ये Xiaomi Flash Tool आपको दिख रहा होगा गाइज, ठीक है। आपको मैं जूम कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ पर ये Xiaomi Flash Tool दिख रहा है आपको, ये Xiaomi Flash Tool को यहाँ पर ओपन कर लेना है गाइज, ठीक है। तो पहले मैं इसे कट कर देता हूँ, ठीक है। अब ये Xiaomi Flash Tool आपको दिख रहा है ना गाइज, तो सबसे पहले क्या करना है, आपको जो Flash file है, ठीक है, Flash file जो आपको जो डाउनलोड करने के लिए दूंगा, जो यहाँ पर लगभग पाँच जी बी के आसपास का है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको पहले आ, आ, ये करना है गाइज, आपको ये डाउनलोड में मैं जाकर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पर राइट क्लिक करके यहाँ पर आ, जो है एक्सट्रैक्ट टू जो है यहाँ पर कर लेना है, ठीक है। एक्सट्रैक्ट टू कर लेना है, मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो गाइज इस तरह का आपको फोल्डर मिल जाएगा। वो फोल्डर जो है आपको उसके अंदर भी एक फोल्डर आएगा, तो वो फोल्डर को कट करके और उसके बाद से हमें क्या करना है कि हमें यहाँ पर जो है सी ड्राइव के अंदर पेस्ट कर देना है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये सी ड्राइव के अंदर मैं पेस्ट पेस्ट कर दिया हूँ। इसी प्रकार से आपको सी ड्राइव में पेस्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद से हम इसे ओपन करेंगे तो इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद से हम यहाँ पर जो है ऊपर जो में जो आपको ये दिख रहा है ना गाइज, ये ऊपर में लोकेशन वाला ऑप्शन, हम लोकेशन वाला ऑप्शन पे क्लिक करके क्लिक करेंगे, कॉपी कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद से जो है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसे आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना गाइज, ठीक है। उसके बाद से हम इसे ओपन करेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद गाइज हम यहाँ पर ऊपर में जो आपको ऑप्शन जो दिख रहा है यहाँ पर हम इसे सिलेक्ट मतलब पूरा क्लियर ऑल करेंगे। क्लियर ऑल करने के बाद हम यहाँ पर इस पर पेस्ट करेंगे गाइज, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं यहाँ पर पेस्ट कर दिया हूँ, ठीक है, पेस्ट कर दिया हूँ। और उसके बाद से आपको ध्यान देना है गाइस नीचे में यहाँ पर क्लीन ऑल एंड लॉक है, तो गाइस हम इस पर क्लिक नहीं करेंगे, क्लीन ऑल पे क्लिक करेंगे, क्योंकि गाइस आपको बता दूँ क्लीन ऑल पे अगर हम क्लिक करेंगे तो हमारा जो फ़ोन का बूट लोडर है वो भी अनलॉक रहेगा और हमारा फ़ोन का सॉफ्टवेयर भी फ्लैश हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से क्या करना है गाइज, फ़ोन को डाटा केबल से कनेक्ट करना है, टाइप सी वाला डाटा केबल जो है उसके अंदर से उस कनेक्ट करना है गाइज, ठीक है। मैं कनेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद से आपको यहाँ पर जो है रिफ्रेश का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है गाइज, यहाँ पर रिफ्रेश का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर रिफ्रेश जब हम करेंगे, ठीक है, तो हमारा ड्राइवर इंस्टॉल रहेगा, तो इस प्रकार से बॉक्स बना आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद से आप देख पा रहे हो हमारा फ़ोन जो है कनेक्टेड है, ठीक है, कनेक्टेड है। अब यहाँ पर हम कुछ नहीं करेंगे गाइज, अब डायरेक्ट हम इसे फ्लैश का ऑप्शन जो यहाँ पर आपको दिख रहा है हम इस फ्लैश पर क्लिक कर देंगे गाइज, ठीक है। तो गाइज फ्लैश पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे फ्लैशिंग स्टार्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाइज, ठीक है। तो ये समय लेगा आपको सात आठ दस मिनट के आस, मतलब पाँच मिनट के आसपास तो लगभग लेगा ही, ठीक है। It is totally depended on your PC और लैपटॉप, ठीक है, कि ये कितना स्पीड है, कितना पुराना है, कितना नया है, इस प्रकार से, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हो। तो गाइज यहाँ पर इसमें समय लगेगा थोड़ा सा। अभी आप देख पा रहे हो मेरा फ़ोन जो है फास्ट बूट मोड में ही है, ठीक है, तो ये समय तो लगेगा ही, ठीक है। तो गाइज जब तक हम इंतजार करते हैं वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, ठीक है, तब तक के लिए हम वीडियो को पॉज कर लेते हैं, ठीक है। अगर अभी हम देखा जाए तो बारह बज के संतावन मिनट अभी हो रहा है, ठीक है। देखते हैं कितना देर में फ्लैश होता है गाइज। तो गाइज लगभग तीन मिनट से ज़्यादा हो चुका हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पर दो सौ सैंतीस सेकेंड के आसपास चल गया है, ठीक है, लेकिन अभी भी फ्लैश नहीं हो रहा है, ठीक है, मतलब हो रहा है, मतलब फ्लैशिंग मतलब हो रहा है, ठीक है, कंप्लीट नहीं हुआ है गाइज, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अभी भी थोड़ा सा समय लगेगा, ठीक है, तो आप इंतजार कर लो गाइज, ठीक है।
तो गाइज ये अभी समय इसलिए ज़्यादा ले रहा है क्योंकि गाइज आपको बता दूं कि ये जो है पाँच जी बी का एक Flash file था, उसको हम एक्सट्रैक्ट किए हैं। उसके बाद से आठ से दस जी बी के आसपास का यहाँ चला गया है गाइज, ठीक है। मैं इसका यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज में जाकर मैं इसका चेक कर लेता हूँ, इसका जो फोल्डर का साइज़ है वो कितना है, ठीक है, तभी पता चलेगा कि ये जो है फोल्डर का साइज़ मैं चेक कर लेता हूँ गाइज, ठीक है। तो गाइज नौ जी बी का है, मतलब लगभग नौ अस्सी मतलब दस जी बी के आसपास का यहाँ पर ये हो गया है, ठीक है। तो दस जी बी का फ्लैश करने में समय तो लगेगा ही, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हो फ्लैशिंग फिर से यहाँ पर अभी चल ही रहा है, ठीक है। तो इसमें समय तो लगेगा ही, आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो ये अभी फ्लैशिंग हो रहा है, घबराने का कोई बात नहीं है गाइज, ठीक है, होने दीजिए। जैसे हो रहा है चार सौ सेकेंड के आसपास लगभग हो चुका हुआ है, तो आपको भी समय लगेगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। घबराओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। अनप्लग नहीं करना है, मतलब जो और फास्ट बूट में लगा हुआ है वो निकालना नहीं है, इंतज़ार कीजिए गाइज, ठीक है। ये लगभग हो ही चुका हुआ है, ठीक है। आप देख पा रहे हो प्रोसेस जल्दी जल्दी से अब चल रहा है, तो आप वीडियो को एंड तक देखना गाइज, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, होने देते गाइज। तो गाइज लगभग अब कंप्लीट होने वाला है क्योंकि अभी बहुत जल्दी जल्दी से प्रोसेस चल रहा है। छोटा छोटा फाइल वाला जो प्रोसेस होता है वो चलने लगता है तो मतलब जल्दी से हो जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये प्रोसेस चलने लगा है। लगभग यहाँ पर देखा जाए तो तीन मिनट उधर और चार मिनट इधर, चार तीन सात साढ़े सात मिनट के आसपास यहाँ पर हो चुका हुआ है, लगभग आठ मिनट होने जा रहा है, ठीक है। और अभी तक नहीं हुआ है। तो आपको मैं पहले से भी बोला था कि जो छोटा मोटा फाइल होता है ना, मतलब जो छोटा मोटा फ़ोन होता है, ठीक है, वो लगभग चार से पाँच मिनट के अंदर में हो जाता है। लेकिन ये एक बड़ा फ़ोन है, फ्लेक्सिबल लेवल का, लगभग बड़ा साइज का इसमें फर्मवेयर फ्लैश होता है, तो इस पर तो डिपेंड करता है ना आपका स्टोरेज, इसमें फाइल ट्रांसफ़र वगैरह में तो समय लगता है ना, तो इसलिए अभी समय लग रहा है गाइस, ठीक है। तो ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये फ्लैशिंग हो रहा है गाइस, ठीक है। देख पा रहे हो जल्दी जल्दी से अब प्रोसेस चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है गाइस, ठीक है। अभी भी फास्ट बूट पे ही कनेक्टेड है, फास्ट बूट ही लिखा आ रहा है, ठीक है गाइज। तो गाइज इसी प्रकार से आप जो है, आप जो आ, मतलब आपका फ़ोन अगर डेड हो जाता है, कोई भी फ़ोन वैसे डेड हो जाता है तो इसी प्रकार से कर सकते हो। लेकिन अगर आप Redmi Note 11 Pro Plus या फिर poco X4 Pro चला रहे हो तो इसमें यहाँ पर आप पूरा गाइड को फॉलो करके आप इस तरह से जो है काम कर सकते हो गाइज, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइज अगर इस बात पे अगर अगर अभी आपका काम हो गया कर रहे हो, ठीक है, तो भाई चैनल को Subscribe कर लेना गाइज, ठीक है, क्योंकि चैनल को Subscribe कर लेने से होता क्या है कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। और मैं poco X4 Pro से रिलेटेड एंड Redmi Note 11 से Pro से रिलेटेड या फिर Xiaomi के लगभग सभी फ़ोन से रिलेटेड मैं वीडियो एकदम टाइम टू टाइम अपलोड करता हूं और सभी प्रॉब्लम को फिक्स करके दिखाता हूं, हर चीज़ को कवर करता हूं गाइस। तो गाइस चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ठीक है, एंड एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। लाइक कर लेने से आपका प्यार एंड Support पता चलता है गाइज, ठीक है। तो अभी भी होने दीजिए, बहुत ज़्यादा समय लग रहा है गाइज, लगभग यहाँ पर छः इधर और तीन उधर, छः तीन नौ मिनट के आसपास हो गया, लगभग दस मिनट के आसपास होने जा रहा है, ठीक है। तो हाँ लगभग दस जी बी का फाइल भी तो है, तो एक जी बी एक में समझ रहे हो ना। तो और छोटा छोटा फाइल है तो छोटा छोटा फाइल को यहाँ पर फ्लैश करने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, ठीक है। और बड़ा फाइल के कंपेयर में छोटा सा ज़्यादा समय लगाता है गाइस, ठीक है। तो ये अभी हो रहा है समय, ठीक है, मतलब हो रहा है, हो जाएगा अब थोड़ी देर में ही गाइस। और डायरेक्ट यहाँ पर जब वो फ्लैश हो जाएगा ना गाइस, तो यहाँ पर सक्सेस लिख जाएगा, लिख देगा, ठीक है। और उसके बाद से हमारा फ़ोन जो है ये ऑन होना शुरू हो जाएगा। तो अभी देखते हैं गाइस, ठीक है, कितना समय लगाता है। तो गाइस ज़्यादा बड़ा वीडियो ना हो जाए, फिर से मैं पॉज करता हूँ, ठीक है। पॉज क्या करूँ, सक्सेस हो ही गया गाइज, ठीक है। तो गाइज जैसे कि आपने देखा सक्सेस हो गया, फ्लैश डन यहाँ पर लिख दिया है। एंड यहाँ पर हमारा फ़ोन जो है बूट होना शुरू हो चुका हुआ है गाइज, ठीक है। तो अब यहाँ पर पोको है तो पोको लिखा आएगा, अगर आपका रेडमी है तो रेडमी लिखा आएगा गाइज, ठीक है, ये आ जाएगा। तो गाइज आपको बता दूं एक और चीज़ कि Redmi Note 11 Pro Plus जो है उसका मैं Flash file अलग दूंगा, ठीक है, एंड poco X4 Pro जो है उसका मैं Flash file अलग दूंगा, क्योंकि दोनों अलग अलग फ़ोन है गाइज, समझ में आ रहा है ना आपको, दोनों अलग अलग फ़ोन है, तो अल, आपको अलग अलग Flash file डाउनलोड के लिंक मैं दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ये ना कि आप इसका इसमें और इसका इसमें, जो फ़ोन है आपका उसी में फ्लैश करना है, ठीक है ना। तो गाइज कैसा लगा वीडियो, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक चैनल Subscribe कीजिएगा, Subscribe करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़ोन ऑन हो जाएगा गाइज अब।